आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है in the life cycle of angiosperms meiosis occur when देखो meiosis जो है हमारा, वो क्या है? एक रिडक्शन डिवीज़न है, ठीक है? रिडक्शनल डिवीज़न मींस इसमें जो नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम्स जो होते हैं, हमारे जो नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम्स हैं, वो क्या हो जाता है इस केस में? रिड्यूस हो जाता है to half okay reduce to half अब जो meiosis वाला प्रोसेस है या डिवीज़न है, ये मोस्टली कब होता है? जब हो रहा होता है फॉर्मेशन ऑफ़ गैमेट्स ठीक है? यानी कि जब हमारा गैमेट्स फॉर्मेशन होगा तो अब हमारा meiosis हो। अब देखो इसका रीजन क्या है। हमारा जो एंजियोस्पर्म होता है, उसमें दो फेजेस होते हैं स्पोरोफिटिक और गैमेटोफिटिक अब स्पोरोफाइट जो होता है, वो कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है। Okay diploid means two N हो गया। अगर हमारे गैमीट्स जो होंगे, बिना meiosis के बनेंगे, यानी कि माइटोसिस होगा उसमें तो गैमीट्स भी हमारे कैसे हो जाएँगे? टू एन ठीक है? फिर इस वाले अब जहाँ से मान लेते हैं ये हमारा क्या है? मेल प्लांट है, और ये यहाँ पे हमारा आ गया फीमेल प्लांट। अब यहाँ से भी गैमीट्स कैसे आएँगे? टू एन ओके तो अब ये कंबाइन करके बना देंगे फोर एन ऐसे कर करके हमारा जो डीएनए है वो सेल के अंदर बस इंक्रीज करता जाएगा। अब फोर एन फोर एन कितना हो जाएगा? एट एन करके। तो ये जो प्रोसेस है हमारी फिजिबल नहीं है, ठीक है? तो इसी को ओवरकम करने के लिए क्या होता है? meiosis डिवीज़न होता है। अब meiosis में क्या होगा? जैसे हमारे दोनों प्लांट्स क्या हैं? स्पोरोफिटिक फ़ेज़ कैसा है? डिप्लॉइड है। तो टू एन यहाँ पे भी हो गया, टू एन यहाँ पे भी हो गया। ये हमारी फीमेल, यहाँ पे मेल। अब meiosis होगा तो नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम्स रिड्यूस हो जाएँगे, कितने हो जाएँगे? हैप्लॉइड हो जाएँगे। यहाँ पे भी हैप्लॉइड हो गया, ठीक है? और ये दोनों हमारे क्या हो गए? गैमीट्स हो गए, ठीक है? अब ये दोनों फ्यूज करेंगे, क्या बनेगा? टू एन और ये क्या है हमारा? जाइगोट। तो इसी कॉन्टिन्यूटी को मेंटेन करने के लिए जो meiosis होता है वो हमेशा कंपलसरी होता है, ठीक है? यानी कि अब इन चारों प्रोसेस में, प्रोसेस में से जहाँ पे भी हमारा गैमीट फॉर्मेशन हो रहा होगा, ठीक है, तो वहाँ पे हमारा क्या होगा? meiosis होगा। यहाँ पे देखो ऑप्शन फॉर्म में क्या दे रखा है? सेकेंडरी न्यूक्लियस। सेकेंडरी न्यूक्लियस कब बनता है? जब हमारा मान लो ये एम्ब्रियोसेक है, ठीक है, एम्ब्रियोसेक में यहाँ पे चार सेल्स होते हैं, यहाँ पे चार सेल्स होते हैं, दोनों पोल से एक सेल सेंटर की तरफ़ जाता है और फ्यूज करके जो बनाता है सेंट्रल सेल, ठीक है। अब सेंट्रल सेल का जो न्यूक्लियस होता है उसको हम क्या कहते हैं? सेकेंडरी न्यूक्लियस और we can say polar nuclei. तो ये वाला ऑप्शन तो हमारा इनकरेक्ट हो गया। Ovules are fertilize. Ovule fertilize क्या होती हैं? तो उसमें क्या होता है? बस फ्यूजन होता है किसका? मेल एंड फीमेल गैमेट्स का, वहाँ पे कोई meiosis नहीं होता। फ्लावर्स फॉर्मेशन बिगिंस। जब फ्लावर का फॉर्मेशन होगा तो जो प्लांट के जो वेजिटेटिव पार्ट्स होते हैं वो कैसे डिवाइड करते हैं? सिर्फ माइटोटिकली, ओके, अगर फ्लावर meiosis तो meiosis डिवीज़न से बनेगा तो फ्लावर क्या हो जाएगा? फिर हैप्लॉइड हो जाएगा। लेकिन फ्लावर जो होता है हमारा वो कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है। ओके, उसके सेल्स जो होते हैं उनकी पॉलिटी होती है डिप्लॉइड। फाइनली ये क्या कह रहा है ऑप्शन बी में या सेकंड में, pollens are to be produced. और देखो पोलन्स जो है हमारे वो क्या है? पोलन्स ये हमारे हैं मेल गैमीट ऑफ angiosperms. ठीक है, या हम कह सकते हैं क्या है? मेल गैमीटोफाइट है, यानी कि ये क्या है? एक गैमीट है और इसका डिवीजन जब होगा या ये इसका फॉर्मेशन होगा तो कैसे होगा? meiosis के थ्रू होगा। ठीक है, तो पोलन्स बनते हैं हमारे तो कौन सा डिवीजन होता है? meiosis. ऐसे फीमेल के केस में जब हमारा मेगास्पोर से ये मेगास्पोर मदर सेल से जब मेगास्पोर बनता है या एम्ब्रियोसेक बनता है तो बीच में हमारा कैसा डिवीजन होता है? एक meiosis डिवीजन होता है। ओके, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? Pollens are to be produced. और यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि मेगास्पोर और embryo sac is to be produced. Okay, तो दो केसेस में हमारा क्या होगा? meiosis डिवीजन होगा। तो करेक्ट ऑप्शन हो गया हमारा option second. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।